आज मेरा टॉपिक है पुराने समय में पीने के पानी को रखने और थंडा करने के लिए इस्तिमाल किये जाने वाले मिट्टी के बरतन मिट्टी के बरतनों के पीछे इतना जबरदस्त विज्ञान है कि आप जानकर हैरान हो जाओगे और हाँ ये जानना तो सबसे जरूरी है कि कौन से मिट्टी के बरतन लेने चाहिए बहुत सारे फैंसी मिट्टी के बरतन लोगों में कैंसर का कारण बन रहे हैं उसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना होगा दरसल हम अपने जीवन में आगे बढ़ रहे हैं और हम modern comfortable lifestyle अपनाने के लिए जीने के पुराने तरीके छोड़ रहे हैं इस आराम के बदले में जो कीमत हमें देनी पड़ रही है वो है हमारा स्वास्त है और आज का मेरा लक्षे है जन जन को वापिस पुरानी, सटीक और सबसे उत्तम तरीके से वापिस जोड़ने का क्या आप इस पुर्ने कारे में मेरे साथ हो? Write yes in the comment box और अभी के अभी इस वीडियो को लाखों के भले के लिए आगे से आगे पहुचाए Human body acidic nature की है जबकि मिट्टी के बरतन बनाने में इस्तिमाल होने वाली मिट्टी alkaline प्रकृती की होती है तभी तो सही घड़े का चुनाव महतुपूर है और जब यह acidic पानी यानि अशुद पानी के साथ interact करती है तो यह pH level को maintain रखने में मदद करती है जिससे इसे पचाना असान हो जाता है एक अदबुद बात मिट्टी के मट्के के बारे में यह है कि यह पानी को उतना ही alkaline convert करती है जितनी शरीर की मांग होती है न उससे ज़्यादा न उससे कम है ना अदबुद यही कारण है कि मट्के का पानी पीने से एसिडिटी और पेट की समस्याओं को दूर रखने में मदद मिलती है इस पानी को पीने से आपका गला कभी भी खराब नहीं होगा जो अकसर फ्रिज के पानी से होता है आपको respiratory diseases कभी नहीं होंगे जब हम प्लास्टिक की बोतलों में रखा पानी पीते हैं तो उसमें विसफैनल A यानी BPA जैसे जहरीले रसाइब होते हैं जो शरीर को कई तरह से नुकसान पहुचाते हैं जबकि मिट्टे के बरतन का पानी पीने से टेस्टोस्टरोन का स्तर संतुलेत रहता है इट मीन्स इट इस मस्ट फॉर मेन और हाँ आपके शरीर का मेटबॉलिजम भी वेतर होता है संस्टोक एक बहुत ही आम समस्या है जो गर्मियों में बहुत से लोगों को होती है मिट्टे के बरतनों में स्टोर्ड पानी से विटमिन्स और मिनरल्स शरीर में ग्लूकोस के स्तर को बनाय रखने में मदद करेंगे और आपके शरीर को जेंटल कूलिंग इफेक्ट प्रदान करते रहेंगे डी टॉक्सिकरन के जरीए हम अपने शरीर में मौजूद गंदगी को बाहर करते हैं इसके लिए लोगों के द्वारा अलग-अलग ब्रिंक्स का सहरा लिया जाता है वहीं मिट्टी के घड़े में स्टोर किये गए पानी को अगर पीने के लिए इस्तिमाल किया जाता है तो यह शरीर में मौजूद गंदगी को बाहर करने के लिए लाबदाय का सर दिखा सकती है आप चाहें तो इसका सेवन करके इससे होने वाले फायदे को खुद ही मैसूस कर सकते हैं मिट्टी में anti-inflammatory गुन होते हैं जिसके वजह से शरीर में दर्ब, सूजन जैसी समस्याईं नहीं होती अब सही घड़े का चुनाब कैसे करें मैंने भी अपने घर के लिए कुछ दिन पहले ही एक मटका खरीदा है ये देखिए हमने कुछ इस तरह से घड़ा सिलेक्ट करना है मिट्टी का घड़ा लेना है make sure कि वो plaster of Paris का ना हो white color वाले घड़े avoid कीजिए क्योंकि वो भी cancerous hands में बानी कीजिए तो इस तरह से घड़ा सिलेक्ट करना है हो सकता है आपको शहर में ना मिले तो आपको थोड़ा हट कर जाकर villages के लिए ना मिले तो मैं भी आज एक village में आई लेनी के लिए ये इस तरह से नोंने color पिया हुआ है तांकि इसमें पानी खंडा रही तो मैंने ये सिलेक्ट किया है आज अपने खर के लिए और इसके साथ एक सब्सक्राइब भी है और इसको कबर करके रखा है सुनिश्चित करें कि आप सफेद मिट्टी के बरतन नहीं खरी दे जो देखने में तो सुन्दर लगते हैं लेकिन होते हैं हानिकारक अपने लगते हैं